एक शिक्षित व्यक्ति अपनी गरीबी पर कभी शर्मिंदा नहीं होगा एक तेज कुलहाडी वाले आदमी के लिए एक बड़ा पेड क्या है मोर की सुन्दर्ता उसके पंखों में है किसी व्यक्ति की सुन्दर्ता उसके चरित्र में है जीव एक देज चाकू की तरह है ये किसी व्यक्ति का गला काट सकती है एक आदमी जो अपनी बात नहीं रखता वो बिना आवाज के डोल की तरह है एक अच्छा दिल हमेशा दीपक की तरह चमकता रहेगा जब दिल साफ होता है तो आँखें सच बोलती है एक मुस्कान कठोरतम हिरदयों को भी कौमल कर सकती है एक ब्यक्ति जो शराब या ड्रक्स की मदद के बिना खुश रहना नहीं जानता वो बिना ड्राइवर के कार की तरह है बुद्धिमान ब्यक्ति ये देखता है कि उसके पास क्या है ना कि उसके पास क्या नहीं है लेने वाले हाथ से देने वाला हाथ अधिक धन्न है जिस ब्यक्ति में शर्म की भाबना नहीं है उसे सुन्दरता की कोई समझ नहीं है सबसे मीठा फल भी पकने पर जमीन पर गर जाता है सबसे उची उडान भरने बाला पक्ची वही है जो अकेले उड़ता है सो जूटे दोस्तों से एक सच्चा दोस्त होना पहत्तर है एक आकुशल कारिगर हमेशा अपने उपकरणों को दोश देता है जब परिवर्तन की हवा चल दी है तो कुछ दीवारें बनाते हैं जबकि अन्य पवन्चक्की बनाते हैं एक पेड जो समरिद्ध मिट्टी में उखता है वो अपनी तागत नहीं जानता एक कुट्टा जो बहुत ज्यादा मोखता है उस पर ध्यान नहीं दिया जाता एक छोटी सी चीटी भी पहाड को हिला सकती है अगर वो चड़ती रहे एक सच्चा दोस्त वो है जो तब चलता है जब बागी दुनिया चली जाती है बुद्धिमान व्यक्ति हमेशा सीखता रहता है मोर्ग व्यक्ति सोचता है कि वो सब कुछ जानता है यदि आप एक घंटे के लिए सुख चाहते हैं तो एक जब किलें यदि आप जीवन भर के लिए सुख चाहते हैं तो किसी की मदद करें ये दच्चन भारतिय कहावतें 11 अर्थ लिये हुए हैं यदि आपको किसी भी कहावत का अर्थ समझ ना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब दी और वीडियो देखने के लिए दिल से आवार